Hello everyone, welcome to our channel Adda247 Judiciary। मेरा नाम है Apurva Vats और मैं हूं आप सभी की Judiciary मेंटोर, और साथ ही साथ आप सभी को गाइड कर रही हूं आपके अपकमिंग एग्जाम जो कि है all India bar 18 का एग्जाम। तो दोस्तों, जब भी मुझसे मेरे स्टूडेंट्स कुछ भी कोई क्वेरी लेकर आते हैं, कोई उनके मन में डाउट होता है, तो मैं यहाँ पर वीडियो के मोड से उन सभी स्टूडेंट्स को मैं यहाँ पर गाइड करती हूँ कि अब आगे क्या करना है। तो जब मुझे लगता है कि हाँ, ये जो एक ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को पता लगनी चाहिए, तो उसके लिए मैं आप सभी के लिए वीडियो लेकर आती हूँ। तो आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ साथ आपके और भी अगर कोई डाउट्स है, कोई क्वेरी है regarding any exam law field के लिए, चाहे वो लॉ कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, Judiciary का एग्जाम हो, ऑल इंडिया बार का एग्जाम हो, उन सभी के लिए आप मुझसे यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। एक और बात आप सभी को मैं बताना चाहती हूँ कि AIBE का एग्ज़ाम जो है वो आपका कब है, इस संडे को है, और उससे रिलेटेड जो फ्री क्लासेस हैं वो मैं प्रोवाइड कर रही हूँ इस चैनल पे। तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना, क्योंकि AIBE exam एक गेटवे है आपके करियर का, कि जहाँ पर आप अपने करियर को शुरुआत करते हैं और उसके बाद बहुत कुछ करना बाकी है। चाहे आप करना चाहते हैं लिटिगेशन, वकालत करना चाहते हैं, या फिर आप क्या आगे Judiciary की तैयारी करना चाहते हैं, लॉ कॉम्पिटिटिव एग्जाम को देना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको सारी जॉब notification, लीगल अपडेट्स, तैयारी, सब्जेक्ट्स वाइज सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। चलिए आइए मुद्दे पर आते हैं। So good evening to everyone. So मुद्दा ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे ये पूछा कि क्या मैम, मान लीजिए हमें केवल INDEX की चाहिए, हमें पूरी बेयर एक्ट की ज़रूरत नहीं है, तो केवल हम INDEX के 4 से 5 पेजेस को Photo Copy करा के ले जा सकते हैं। और मैंने सोचा क्योंकि ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का कंसर्न है, कहीं आप लोग कोई गलती ना कर बैठे। आप सभी को पता है ऑल इंडिया बार 17 के अंदर कितने सारे स्टूडेंट्स का रिजल्ट रिजेक्टेड आया, विद हेल्ड आया, और इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों को आंसरेबल नहीं होती। एंड बात करें इस एग्जाम की, तो इस एग्जाम को आप थोड़ा सा सीरियस लेवल में लेके चलिए। नेशनल लेवल का एग्जाम है, आप सभी की इंटेलिजेंस को चेक कर रहा है, तो इसकी ग्रेविटी को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए। सो मैं आप सभी को यहाँ पर बता देती हूँ कि जो भी स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि यार बेयर एक्ट की हमें ज़रूरत नहीं है, INDEX की करा लेते हैं केवल Photo Copy, क्योंकि मोस्टली जो बेयर एक्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो INDEX से पता चल जाते हैं। तो जो छोटे एक्ट्स हैं या कोई बड़े एक्ट्स हैं उनको INDEX ले सा-, लेके जा सकते हैं। So the answer is big big no, नहीं लेके जा सकते। ये आपके क्वेश्चन पेपर पे भी मेंशन्ड है और जो आपका एडमिट कार्ड आ गया है, आप आज सभी से आज से आप लोग एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। और राजकोट वाले और जो अहमदाबाद वाले स्टूडेंट्स थे वो क्या कर सकते हैं, 5 बजे के बाद, आज अब 5 बजे के बाद वो लोग भी अपने एडमिट कार्ड्स को डाउनलोड कर सकते हैं। What you need to do is to, uh, आपको अपनी लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड डालना होगा और फिर आप एडमिट कार्ड को कर पाएंगे। एंड एडमिट कार्ड के अंदर भी साफ-साफ लिखा हुआ है only bare acts without notes are allowed.
एंड कहाँ पर इंफॉर्मेशन में लिखा हुआ है and with the request of particular candidate आपको यहाँ पर बेयर एक्ट्स अलाउड कर दी जाएंगी अगर वो विद शॉर्ट नोट्स हुई तो। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा, INDEX वगैरह नहीं, प्रॉपर बेयर एक्ट लेके जाइएगा। यस, यूनिवर्सल्स की ले सकते हैं, कमर्शियल्स की ले सकते हैं और किसी ब्रांड की ले सकते हैं जो आपको कोर्ट्स के अंदर ऑथेंटिक बेयर एक्ट्स मिलती हैं, उनको आप लेके जा सकते हैं। अदरवाइज आपको पेपर तो दे दिया जाए, देने के लिए अंदर भेज दिया जाएगा, लेकिन वो बुक्स अलाउड नहीं की जाएगी। और अगर आप ये भी सोच रहे हैं कि चलो यार अगर नहीं भी ले जाने दिया तो हम वहाँ पर अपने एग्जाम सेंटर के अंदर या जो हमारे रूममेट्स होंगे वहाँ पे, रूममेट्स नहीं एज इन जो हमारे साथ पेपर दे रहे होंगे स्टूडेंट्स, उनके साथ हम बेयर एक्ट्स को शेयर कर लेंगे, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं होने वाला है। आपको वहाँ पर कोई भी इजाज़त नहीं दी जाएगी कि आप किसी के साथ अपनी बेयर एक्ट्स को शेयर कर लीजिए। सो किसी भी रिस्क पर, किसी भी डिपेंडेंसी पर मत जाइएगा। मैं आप सभी के इन्फॉर्मेशन के लिए देखो यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ, आज ही जो एडमिट कार्ड आया है ये देखिए साफ साफ इस एडमिट कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है candidates will are allowed to carry only bare, bare acts without notes and comments inside the examination center. देखिए क्लियरली यहाँ पर लिखा हुआ है कि बेयर एक्ट्स ही अलाउड की जाएंगी। और अगली चीज देखो कि यहाँ पे क्या लिखी हुई है बेयर एक्ट के रिगार्डिंग कि एक तो आप कोई इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन डिवाइसेस नहीं लेके जा सकते हैं, फॉर एग्जांपल कोई मोबाइल फ़ोन, ईयरपॉड्स, कोई नेक बैंड और डिजिटल वॉच, स्मार्ट वॉचेस नहीं लेके जा सकते हो। केवल नॉर्मल वाली वॉच अगर आपको टाइम देखना है तो ले जा सकते हो, अदरवाइज जो भी आपका वहाँ पे इन्विजिलेटर होगा उससे आप समय पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ नहीं ले जा पाएंगे, कोई एक्स्ट्रा बुक, देखिए साफ साफ एडमिट कार्ड पे भी लिखा हुआ है कि कोई एक्स्ट्रा बुक और यहाँ पर किसी भी तरीके के नोट्स नहीं लेके जा सकते हैं। और अगर आप INDEX की Photo Copy लेके जाते हैं that will be considered as your personal notes, वो अलाउड नहीं किए जाएंगे। और फिर उसके बाद दोबारा लिखा except bare act without notes and comments are allowed in the examination hall. तो अगर आप सभी के मन में इस तरह का कोई था कि चलो यार हम ले जाते हैं बेयर एक्ट्स की INDEX की कॉपी, तो भूल के भी ऐसी गलती ना कीजिएगा और अपनी अच्छे से बेयर एक्ट्स को लेके जाइएगा। मेक श्योर जो आपकी बेयर एक्ट्स के अंदर कोई सेल्फ रिटन नोट्स नहीं होने चाहिए, कुछ और नहीं होनी चाहिए। यस, एक और सवाल था स्टूडेंट्स का कि मैम क्या कहते हैं बेयर एक्ट पर ना हमने क्या किया हुआ है, फ्लैगिंग की हुई है, फ्लैग्स लगा लेते हैं ना स्टूडेंट्स कि कौन सा है पेज नंबर, तो मेक श्योर फ्लैगिंग हो, लेकिन फ्लैगिंग के ऊपर भी कोई बहुत एसेंशियल कई स्टूडेंट्स होते हैं कि फ्लैग्स के ऊपर भी बहुत कुछ इन्फॉर्म, इन्फॉर्मेशन लिख लेते हैं। ऐसा नहीं, अगर सिंपल फ्लैगिंग की हुई है नंबरिंग से रिलेटेड और किसी चीज़ से related, that will be allowed, but ज़्यादा फ्लैगिंग, कुछ स्मार्ट नोट्स चिपकाए हुए हैं, स्टिकी नोट्स चिपकाए हुए हैं, नहीं वो किया जाएगा, ठीक है। सो ये फ्लैगिंग वाली भी एंड स्मार्ट स्टिकी नोट्स लगाए हुए हैं वो भी अलाउड नहीं की जाएगी।
सो, इन सारी चीज़ों का बहुत ही गहराई से ध्यान दीजिएगा, पेपर रिजेक्ट हो जाएगा, किसी का कुछ भी नहीं जाएगा, लॉस केवल आपका होगा, फ़ी का, टाइम का, हर एक चीज़ का। एंड अगेन आपको छः महीने वेट करना होगा अगला AIBE देने के लिए, 19 देने के लिए। जैसे कि अब AIBE 17 वालों को अब दिसंबर तक का वेट करना पड़ा जिनका फेब में एग्जाम हो गया था। स्टिल दे आर वेटिंग कि वो कब पास होए और कब उनको सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस इशू हो जाए। मैं एक दो क्वेश्चंस कमेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं। मैम बेयर एक्ट में पेन से अंडरलाइन हो तो जाने देंगे? यस, वेरी गुड क्वेश्चन। हाँ, अगर आपने सिंपल अंडरलाइनिंग वगैरह कर रखी है दैट्स ओके। इवन थोड़ी बहुत आपने क्या की हुई, हाईलाइटिंग भी की हुई है तो भी ओके है। बस ऐसे लिखा कुछ नहीं होना चाहिए कि भाई आपने कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पे पूरा आंसर लिखा हुआ है, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। और मेक श्योर ये भी मत कीजिएगा कि पेंसिल से लिखा हुआ है तो कोई रिस्क मत लेना, क्योंकि उनका क्या है, सीधा कह देंगे पेपर देना है तो दो, वरना आप बाहर छोड़ दीजिए। तो वही है, नुकसान अपना होगा और किसी का नहीं होगा। एंड लॉ मैन पब्लिशर की bare act it will be allowed. हाँ, जो हमारी रेप्यूटेड पब्लिशिंग कंपनीज हैं जो कोर्ट्स के अंदर मिलती हैं वो आप ले जा सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि इस ब्रांड की होनी चाहिए या इस पर्टिकुलर पब्लिशर की ही होनी चाहिए, ऐसा कोई स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं है। तो जो हमारे कोर्ट्स के अंदर मिलती है, कमर्शियल्स की होगी, यूनिवर्सल्स की हो गई, वो आप सारी ले जा सकते हो, कोई इसमें दिक्कत मत करना। इवन एक और क्वेश्चन था कि क्या मैम हम डिग्लॉट वाली एडिशन को लेके जा सकते हैं जो बेयर एक्ट्स डिग्लॉट की हैं? तो येस, वो भी आप लेके जा सकते हैं, but let me you know आपको inform you, let me inform you कि वो विदाउट नोट्स होनी चाहिए। लाइक शॉर्ट छोटे मोटे नोट्स तो चलेंगे, वो ब्रैकेट्स में होते हैं, बट कोई लेंदी नोट्स नहीं होने चाहिए। ये तो एक क्राइटेरिया है ये। बाकी वो पब्लिशर जो कोर्ट्स में आपको मिल रही हैं वो आप ले जा सकते हो, उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। Any more questions regarding bare act, regarding anything AIB? तो इसी तरीके की जो वीडियोस हैं वो मैं आप सभी के सामने लेकर आती रहती हूँ। सो मेक श्योर कि अगर आपको और भी कोई डाउट आता है, कोई भी अगर आपको दिक्कत आती है या आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, डाउट है, तो do let me know in the comment section below, ताकि मैं आप सभी की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको मैं यहाँ पर सॉल्व कर पाऊँ और आप सभी को एक सही इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ, सटीक इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ। इसके अलावा दोस्तों मैं आप सभी को यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि किस तरीके से मैं आपको Adda247 Judiciary हमारे चैनल पर फ्री क्लासेस दे रही हूँ फॉर AIBE, एंड हमारी टीम आप सभी को Judiciary की यहाँ पर तैयारी कराती है। सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं यूट्यूब चैनल के लिए, ठीक है। सो यूट्यूब खोल लिया हमने, आप यूट्यूब पर जाएंगे और उसके बाद आप यहाँ पर सर्च करेंगे Adda247 Judiciary चैनल को। ये आपने किया, चैनल को क्लिक, फर्स्ट लिंक को क्लिक करेंगे और ये देखिए इस तरीके से जो लाइव चल रही है। यहाँ पर आप कहाँ जाएंगे, प्लेलिस्ट के ऊपर।
प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो आपको बहुत सारे फ्री वीडियोस यहाँ पर मिल जाएंगे। ये देखिए, complete one shot video by Apurva Vats. View full playlist पे जाएंगे, आपके जितने भी आउटर कोर के सब्जेक्ट्स हैं जो कि दो मार्क्स से लेके पांच मार्क्स तक के कैरी कर रहे हैं, उनको मैंने वन शॉट में बनाया हुआ है। लैंड एक्विजिशन एक्ट डेढ़ घंटे में, कंपनीज एक्ट एक घंटा बीस मिनट में, इंडस्ट्रियल लेबर लॉ दो घंटे में, एनवायरमेंटल एक घंटा बीस मिनट में, arbitration conciliation act, IPR act, public interest litigation act, ये सारे मैंने वन शॉट वीडियोस बनाई हुई हैं आप सभी के लिए, ताकि आप अपने एग्जाम के लिए इनमें तैयारी कर सकें। ऑलराइट, आप इसमें तैयारी कर सकें। तो ये वन शॉट वीडियोस हैं। इसके अलावा आप बैक जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी AIBE 18 classes by Apurva Vats. तो इन क्लासेस में भी दोस्तों आप सभी को मैंने पूरा कॉन्स्टिट्यूशन, फैमिली लॉ और इम्पॉर्टेंट सारे टॉपिक्स कराए हुए हैं AIBE के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप ये देखिए, केस लॉस मैंने यहाँ पर कराया है, last minute practice session, important case laws, ये देखिए मैक्सिम्स कौन से इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप सभी के लिए कराई हुई हैं, तो आप इनको चेक कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को कर सकते हैं। अगर अभी भी इस एक हफ्ते के अंदर आपने पढ़ाई कर ली, थोड़ा सा भी यहाँ पर ध्यान दे लिया और थोड़ा सा भी हार्डवर्क कर लिया, तो आपको इस बार का एग्जाम क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता है। एंड, uh, मैम बेयर एक्ट में पेन, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। मैम एग्जाम, एक आकांक्षा मैम एग्जाम सेंटर में ड्रेस कोड भी होता है। वैसे एज सच कोई notification नहीं है कि ये वाली ड्रेस कोड ही पहन के जाना है, आप नॉर्मल अपने कपड़ों में जा सकते हैं। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप सभी ब्लैक एंड वाइट में ही जाइएगा कि कोई इशू ना आए और वो अच्छा भी लगता है, एक फील आती है कि यस हम वो एडवोकेट्स एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं, ताकि हमें certificate of practice, so for that feel और उस एग्जाम को भी वाइब करने के लिए मैं कहूँगी कि ब्लैक एंड वाइट में जाए। और सर्दी तो वैसे ही है तो ब्लेजर भी डाल लेंगे तो थोड़ी वाइब आ जाएगी कि yes going for my exam, right. तो चाहें तो डाल लो, अदरवाइज आप नॉर्मल अपने सिविल ड्रेसेस में भी नॉर्मल जा सकते हैं। ऑलराइट, चलें। एंड हर हैंड पर सिंपल वॉच पहना जा सकता, हाँ सिंपल नॉर्मल टिक टिक क्लॉक पहन के जा सकते हो, राइट। और कोई डिजिटल वगैरह स्मार्ट वॉच नहीं पहनिएगा, बाहर उतार देंगे। एंड अगर आप अपने ड्राइवर या फिर कैब या फिर अपने पेरेंट्स के साथ नहीं जा रहे हैं तो दोस्तों ये देखना कि बहुत मुश्किल हो जाएगी सामान रखने की, वहाँ सेंटर्स में कोई जगह नहीं होती है कोई, और आप अननोन होते हो, आप किसी को नहीं जानते होते हो और कोई सामान रखने की जगह नहीं होती है वहाँ कॉलेजेस में, तो आपको सामान देख लो फिर बड़ी मुश्किल होती है। तो कुछ लेके ही मत जाना, सिर्फ ब्लैक और बॉल पेन ले जाना, एडमिट कार्ड और एक फ़ोटो आईडी अपनी ले जाना, दैट इज इट।
अजय मैम आंसर शीट में क्वेश्चन पेपर नंबर लिखना होता है। Yes, QP number, QP code ये ज़रूरी है, लिखना होता है हर हालत में। इसी की वजह से अजय AIBE 17 वालों का रिजल्ट रिजेक्टेड और विदहेल्ड आया। So make sure to write down. मैं ये सारी वीडियोस लेकर आऊंगी कि कैसे करना है। मैंने एक और वीडियो भी ली है Ajay Rana, how to fill OMR sheet, so just go and watch that video जहां पर मैंने आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें बताई हैं। ऑल राइट, सो चलिए दोस्तों, that's all for the day. मैं अपनी नेक्स्ट notification में, अपडेट में आप सभी को मिलूंगी। आज के लिए इतना ही। ऑल द बेस्ट एंड जय हिंद टू यू गाइस।